नमस्कार, मैं हूं आपके साथ महक और आप देख रहे हैं aawazindia news. आज हम बात करते हैं टाइटैनिक जहाज के बारे में। टाइटैनिक जहाज को समुद्र से क्यों नहीं निकाला गया, क्या है इसके पीछे बड़ा गहरा रहस्य, जानिए हमारे साथ।
टाइटैनिक के बारे में आपने बहुत पढ़ा होगा और सुना होगा। हम फिल्म की बात नहीं कर रहे, बल्कि उस असली टाइटैनिक जहाज की बात कर रहे हैं जिस पर फिल्म बनी थी। दुनिया के सबसे बड़े जहाज के तौर पर विख्यात टाइटैनिक को डूबे 108 साल हो चुके हैं। लोगों को पता है कि इसका मलबा कहाँ है, लेकिन आज तक उस मलबे को समुद्र से निकाला नहीं गया। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों? नहीं ना? तो चलिए आपको इसके बारे में विस्तार से बताते हैं। इसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। टाइटैनिक 10 अप्रैल 1912 को अपनी पहली यात्रा ब्रिटेन से न्यूयॉर्क के लिए निकला था, लेकिन 14 अप्रैल 1912 को उत्तर अंटार्कटिका महासागर में एक हिमखंड से टकराकर दो टुकड़ों में टूट गया था और इसका मलबा 3.8 किलोमीटर की गहराई में समा गया। टाइटैनिक हादसे में करीब 1500 लोग मारे गए थे। इसे उस समय की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक माना जाता है। लगभग 70 साल तक इस जहाज का मलबा अनछुआ ही समुद्र के अंदर पड़ा रहा था। पहली बार साल 1985 में टाइटैनिक के मलबे को खोजकर्ता रॉबर्ट बल्लार्ड और उसकी टीम ने खोजा था। ये जहाज जहां पर डूबा था वहां धूप, अंधेरा और समुद्र की गहराई में तापमान एक डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। अब इतनी गहराई में किसी इंसान का जाना और फिर सुरक्षित वापस लौट कर आ जाना बहुत ही मुश्किल काम है। ऐसे में जहाज का मलबा लाना तो दूर की बात है। और वैसे भी जहाज इतना बड़ा और इतना भारी था कि लगभग चार किलोमीटर की गहराई में जाकर मलबा निकालकर बाहर लाना लगभग नामुमकिन है। बताया जाता है कि समुद्र के अंदर अब टाइटैनिक का मलबा ज़्यादा समय तक टिक भी नहीं पाएगा, क्योंकि वो बड़ी तेज़ी से गल रहा है। जानकारों की माने तो आने वाले 10 से 20 सालों में टाइटैनिक का मलबा पूरी तरह गल जाएगा और समुद्र के पानी में विलीन हो जाएगा। दरअसल समुद्र में पाए जाने वाले बैक्टीरिया उसके लोहे से बने ढांचे को तेजी से कुतर रहे हैं, जिसकी वजह से उसमें जंग लग रहा है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार जंग पैदा करने वाले ये बैक्टीरिया हर रोज करीब 180 किलो मलबा खा जाते हैं। यही वजह है कि वैज्ञानिक मानते हैं कि अब टाइटैनिक की उम्र ज़्यादा नहीं रही।
ऐसे ही रहस्यमय कहानियां सुनने के लिए देखते रहिए aawazindia news.